Hello my friends, welcome back to my channel Money Management, where you are learning how to manage your money and how you can multiple your money. मैं हमेशा ये कहता हूँ, जब तक आप सीखेंगे नहीं तब तक आप पैसा नहीं कमा सकते। इसलिए आप पहले ज्ञान लीजिए, मेरे से लीजिए या कहीं और से लीजिए, पहले पूरा ज्ञान लीजिए, बाद में एग्जीक्यूशन कीजिए, ठीक है। आज मैं बात करने वाला हूँ एक ऐसी स्ट्रैटेजी पे। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अभी रिजल्ट सेशन चल रहा है और जब रिजल्ट सेशन चलता है तब STOCK OPTION में, स्टॉक में काम करने में बहुत मज़ा आता है, ठीक है। हर, हर बार क्वार्टरली रिजल्ट आते हैं स्टॉक के और स्टॉक्स में मूवमेंट खूब रहते हैं। इस टाइम पे कई तरह की स्ट्रैटेजी बनती है, ठीक है। फिलहाल मैं उस स्ट्रैटेजी की बात नहीं कर रहा हूँ, नॉर्मल डे में भी आप इस पोजीशन को बना सकते हैं और आप रिजल्ट सेशन में भी बना सकते हैं। तो इसी तरह से मैं एक STOCK OPTION की स्ट्रैटेजी आपके सामने लेके आया जिसको, जिसमें मैं ट्रेड एग्जीक्यूट करता हूँ, करवाता हूँ, जिसको कहते हैं SHORT TERM COMBO STRATEGY, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं कि STOCK OPTION, STOCK FUTURE दोनों पोजीशन साथ में बनाते हैं। कोई सा भी STOCK FUTURE का हमने टारगेट कर लिया चार्ट पे देख के, या फिर आपका एडवाइज़र आपको एडवाइस करता है वो, और आपको वोलेटिलिटी की कंफर्मेशन है कि हाँ ये स्टॉक जिधर मेरा एडवाइज़र बोल रहा है या जो मेरा प्रिडिक्शन कहता है उधर जाएगा ही, बट इन केस अगर उल्टा हो गया तो उस केस में क्या होगा, तो प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो SHORT TERM COMBO पिक हम कैसे बनाते हैं? लास्ट टाइम मैंने एक, अ, पोजीशन बनाई थी एच यू एल में, ठीक है, हिंदुस्तान यूनिलीवर में। उसमें क्या किया था मैंने, 2217-18 के आसपास हिंदुस्तान यूनिलीवर का FUTURE बाई किया और साथ के साथ 2220 का पुट ऑप्शन बाई कर लिया, ठीक है। I am very much sure, मेरे भी चार्ट पे जो पैटर्न, मेरा जो प्रेडिक्शन है, मेरा जो प्रेडिक्शन था उसमें ये था कि हिंदुस्तान यूनिलीवर पक्का चलेगा, ठीक है। तो बट मैंने साथ में पुट क्यों परचेस कर लिया? पुट इसलिए परचेस किया क्योंकि मार्केट की वॉलेटिलिटी अभी बहुत ज़्यादा है। आपने देखा होगा आज भी मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल था, कब 200, 300 पॉइंट, 500 पॉइंट ऊपर नीचे हो जाता पता नहीं चलता। इसीलिए मैं साथ में जब भी पोजीशन बनाता हूँ मैं नेकेड पोजीशन कभी नहीं बनाता, पोजीशन हेज में रहती है, या वो 100% हो, 70% हो, 50% हो, 10% हो, हेजिंग में डालता ही डालता हूँ, ठीक है। तो मैं प्रोटेक्ट हो जाता हूँ, आई फील सेफ कि मेरा पोजीशन प्रोटेक्ट है, अनलिमिटेड लॉस कहीं नहीं जाने वाला है, ठीक है। प्रीमियम का मैं थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा दे देता हूँ, but I want my position hedge, ठीक है। तो 2220 की पुट ऑप्शन परचेस कर लिया और 2200, अ, FUTURE कितने बाई किया, 2217-18 में। अब इस केस में होगा ये कि मान लो, अ, जो ऑप्शन मैंने बाई किया उसका प्रीमियम मैंने 50 रुपया दिया। अब इस केस में ये होगा कि मान लो एच यू एल मुझे तेज लग रहा था, एच यू एल अगर 2400 रुपये आ जाता है, 2220 रुपये मैंने बाई किया तो 180 रुपये मुझे FUTURE में मिल जाएगा, और मैंने प्रीमियम कितना बाई किया पुट का, 50 रुपया, तो 180 रुपये में से 50 में माइनस कर दूंगा तो बाकी का मेरा profit हो जाएगा 130 रुपया, ठीक है। एट द सेम टाइम अगर एच यू एल 2000 रुपये आ जाता है, ठीक है, तो मुझे यहाँ पे कितना पैसा लग जाना है, 120 रुपये के आसपास लग जाना है, 180 रुपये के आसपास लग जाना है। लेकिन मैंने जो पुट ऑप्शन किया यहाँ पे वो मुझे प्रोटेक्ट कर लेगा।
कि 2200 की चीज़ अगर 2000 आ रही है, मैंने साथ में at the money put option से हेजिंग करी है पचास रुपये में, और 2000 रुपये जब आ जाएगी उसकी वैल्यू FUTURE की, तो STOCK OPTION की वैल्यू भी तो बढ़ेगी ना। मैंने at the money stock option किया है, जब 2000 आ जाएगी तो 2200 वाली स्टॉक जो ऑप्शन है वो इन द मनी हो जाएगी, तो उसकी भी तो वैल्यू बढ़ेगी। जब 2000 आ जाएगी ना एच तो 2200 के ऑप्शन की वैल्यू दो सौ रुपये रहेगी, ठीक है। तो पचास रुपये मैंने उसमें प्रीमियम पहले से दिया हुआ है, पचास रुपये उसको निकाल देते हैं, डेढ़ सौ रुपये वैल्यू रह गई। मुझे लॉस कितना लग रहा है अभी एच में? एक सौ अस्सी रुपये लग रहा है। तो एक सौ अस्सी रुपये में से एक सौ पचास रुपये माइनस कर दें, कितना लगा मुझे? सिर्फ तीस रुपया। जहां पे मुझे एक सौ अस्सी रुपये लगने थे वहां पे सिर्फ मुझे तीस रुपये लग रहे हैं, इसलिए मैं हेजिंग पोजीशन बनाता हूं। तो इस तरह से कॉम्बो STRATEGY आप भी बना सकते हैं जब आपको स्टॉक में मूवमेंट ज़्यादा लग रहा हो, क्योंकि जब आप कॉम्बो STRATEGY बनाएंगे सिर्फ दो, इसमें एक और STRATEGY बनती है जिसमें एक और कॉल ऑप्शन ऐड होता है, ठीक है, वो सेल करके। अगर कम वॉलेटिलिटी में आपने बना लिया है दस रुपये बीस रुपये में, तो फिर आपको हो सकता है कि लॉस लग जाए, उसमें लॉस भी आपको लिमिटेड होगा। कैसे, मैं एग्जांपल से समझाता हूँ कि बाईस सौ सत्रह में मैंने एच का बाई कर लिया FUTURE, अगर बाईस सौ चालीस में क्लोज हो जाता है तो क्या होगा, बाईस सौ चालीस माइनस बाईस सौ सत्रह, तो मुझे तेईस पॉइंट तो यहाँ पे मिल गए, लेकिन मैंने बाईस सौ वाली जो पुट ऑप्शन बाई करी उसका प्रीमियम मैंने कितना दिया, पचास रुपया, तो पचास रुपये वहाँ लग गए, तो फिर भी मुझे पच्चीस रुपये का लॉस हो जाएगा। इसीलिए जब वो आपको वॉलेटिलिटी ज़्यादा लग रही है तब आप SHORT TERM COMBO पिक ऐसा बना सकते हैं, ठीक है। ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है क्योंकि आपका प्रिडिक्शन क्लियर है कि ये ऊपर जाएगा, आपके चार्ट पैटर्न पर क्लियर दिख रहा है कि इसमें मुझे लंबा बुल रन मिल सकता है, ठीक है। तो उसमें आप ये प्रोडक्टिव, प्रोटेक्टिव पोजीशन बना सकते हैं, क्योंकि बाईस सौ पे आपने पोजीशन में अगर पच्चीस सौ चला गया एच तो प्रॉफिट तो आपको ऊपर अनलिमिटेड आना है, क्योंकि आपने पुट ऑप्शन का जो हेज करने के लिए सिर्फ पचास रुपये प्रीमियम दे रखा है जो आपको नीचे के लिए बचाएगा। नीचे कहीं भी चले जाए तो आप पूरा सेफ हैं, तीस रुपये ही लगेगा मैक्सिमम, बाकी नीचे पूरा सेफ है आप, ठीक है। ऊपर कहीं भी अनलिमिटेड चला गया तो पूरा आपका प्रॉफिट है पचास रुपये को छोड़ के, क्योंकि पचास रुपये आपने पुट का प्रीमियम दिया है, ठीक है। तो ऐसे बड़े-बड़े स्टॉक में आप काम कर सकते हो, आयशर मोटर में, मतलब जिसमें ज़्यादा मूवमेंट है, ठीक है। एच यू एल में मूवमेंट रहता है उसमें कर लिया, टी सी एस में कर सकते हो उसमें बहुत मूवमेंट रहता है। ऐसे कई स्टॉक फ्यूचर्स अवेलेबल हैं जिसमें आप SHORT TERM COMBO आप बना के काम कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म क्यों? क्योंकि मैं ज़्यादा दिन नहीं रखता ये पोजीशन, दो से तीन दिन में पोजीशन क्लियर। बहुत बार ऐसा होता है कि पोजीशन फंस गई या फिर मेरे अकॉर्डिंग मूवमेंट नहीं आया और मुझे लगता है कि अब मूवमेंट बाकी है तो थोड़े दिन इसको एक्सटेंड कर लेता हूँ, अदरवाइज दो से तीन दिन, चार दिन, मतलब एक वीक मैक्सिमम रखता हूँ और पोजीशन इसका रफ कर देता हूँ। इसमें मुझे रिस्क बहुत लिमिटेड है, रिस्क जो है मैंने पूरा सिक्योर कर दिया और प्रॉफिट पूरा खोल के रखा है, ठीक है। तो ऐसे STRATEGIES आप भी बना सकते हैं दोस्तों। अगर इस STRATEGY में आपको कोई कंफ्यूजन है, you can ask me by call, message and comment, I will clear जो भी आपका कंफ्यूजन है, ठीक है। फिलहाल आज के लिए इतना है मेरे दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट STRATEGY के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक कर दें।
Thank you, thank you so much.